तो हाय स्टूडेंट, आप लोगों के लिए एक और नई सब्जेक्ट का जो वीडियो था, आप लोग बहुत दिनों से बोल रहे थे कि इंग्लिश में आप वीडियो बनाइए, तो proficiency in English जो कि पेपर सिक्स होता है d.el.ed में, mp d.el.ed के हिसाब से देखा जाए तो उसका जो लेक्चर है वो अब स्टार्ट कर दिया गया है। तो आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि आप लोग हर दिन इस लेक्चर को ज्वाइन कीजिएगा। हालांकि आज तो इंट्रोडक्शन वाली वीडियो है, तो थोड़ा मेरा तबीयत भी अस्वस्थ है, तो इसलिए आप लोगों को आवाज़ थोड़ा कट करके आ रहा होगा, माइंड मत कीजिएगा। देखिए क्या होता है कि इस चैप्टर से आप लोगों को 25 मार्क्स का क्वेश्चन जो रिटेन में होता है वो पूछा जाता है और 25 मार्क का इंटरनल क्वेश्चन आता है, मतलब प्रैक्टिकल का आता है। टोटल आप लोगों का 50 मार्क्स का जो होता है वो क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। इसमें 5 यूनिट होते हैं। सबसे पहले आप लोग पढ़िएगा status of English in India, जिससे 2 मार्क्स का क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जाएगा। इसमें आता है लैंग्वेज क्या होता है, स्किल्स क्या होता है, एकदम छोटी छोटी क्वेश्चन आता है। आप लोग इंग्लिश को भारी मत मानिए, ये एकदम हल्लुक विषय होता है। आप लोग यहाँ पर देखिएगा, आप लोग अच्छा से समझ लीजिएगा, कोई ज़्यादा टेंशन लेने की वाली बात नहीं है। 25 मार्क्स का ही आप लोगों का रिटर्न होगा, तो ये मुश्किल से मेरे हिसाब से 20 से 25 दिन में कवर कर लिया जाएगा। यूनिट 2 में हम लोग पढ़ेंगे लिसनिंग एंड स्पीकिंग, किस प्रकार से बोला जाता है, किस प्रकार से सुना जाता है, यह सब चीज़ पढ़ेंगे, जो कि 4 मार्क्स का क्वेश्चन आता है। इसके बाद यूनिट 3 में पढ़ेंगे रीडिंग, 6 मार्क्स का क्वेश्चन आता है। यूनिट 4 में पढ़ेंगे राइटिंग और 5 में पढ़ेंगे वोकाबुलरी एंड ग्रामर। और देखिए इंटरनल जो क्वेश्चन होता है वो 25 मार्क्स का होता है, टोटल 50 होती है। तो जो हमारा चैप्टर था वह था status of English in India, Bharat में जो होता है वह इंग्लिश के स्टेटस क्या है। तो देखिए इसमें क्या होता है कि हमारे देश में जो है ना वह इंग्लिश को, इंग्लिश मतलब तीसरा ऐसा हमारा देश है जहाँ पर सबसे ज़्यादा इंग्लिश बोला जाता है। सबसे एक नंबर पर यूएसए में बोली जाती है, 2 नंबर में यूके पर और 3 नंबर में कहाँ तो इंडिया में बोला जाता है। इसमें हम लोग डिस्कस करेंगे कि इंग्लिश क्यों इतना इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट होता है। Status of English in India को पढ़ने से पहले हम लोग डिस्कस कर लेंगे कि learning English is so important in, why learning English is so important in India. देखो क्या कहता है कि India has the third largest English using population in the world after the USA and the UK. India पहले ही हम आप लोगों को बता दिया कि क्या है इंडिया, तीसरा ऐसा बड़ा तीसरा ऐसा देश है जहां पर सबसे ज़्यादा मात्रा में इंग्लिश बोली जाती है। क्यों बोली जाती है? क्योंकि it is a library language. क्या होता है कि इंग्लिश क्या होता है हमारे देश में, लाइब्रेरी लैंग्वेज होता है। लाइब्रेरी के तौर पर लाइब्रेरी में भी इसी का यूज किया जाता है। देखते होंगे कि जितना भी साइंटिस्ट होता है या कुछ भी टेक्नोलॉजी से कुछ भी रिलेटेड होता है तो इंग्लिश में ही ज़्यादातर बोला जाता है या फिर बात विवाद किया जाता है, कम्युनिकेशन किया जाता है, इंटरनेशनल लैंग्वेज है। इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर इंग्लिश लैंग्वेज आता है तो बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज मिलती है नौकरी के लिए, विभिन्न विभिन्न स्तरों के लिए। अगर आप लोगों को इंग्लिश आता है तो बहुत सारे ऐसे चीज़ें हैं जिसको आप लोग कर सकते हैं। यहाँ तक कि आप लोग देखे होंगे कि कोई पत्र आता है, लेटर आता है, वो भी कहाँ आता है, इंग्लिश में आता है। जॉब लेटर कभी हिंदी में नहीं देखिएगा, जॉब लेटर हमेशा इंग्लिश में ही आता है।
इसके बाद आप लोग देखिएगा कि जितना भी कंप्यूटर पढ़ते हैं तो क्या करते हैं, इंग्लिश में ही रहता है। वो अलग बात है कि इंग्लिश हिंदी में हम लोग लिख सकते हैं, बट कुछ कुछ ऐसा वर्ड होता है जिसको हम लोग इंग्लिश में ही पढ़ते हैं। तो इंग्लिश जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है पढ़ाई के हिसाब से भी और भी सभी चीज़ों के हिसाब से। इसके बाद यह इंटरनेशनल लैंग्वेज है, क्योंकि इसको अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आप जाइएगा और हिंदी बोलिएगा तो कोई नहीं समझ पाएगा। आपका यूएसए का कोई बंदा आ रहा है और इंग्लिश में बोल रहा है, तो अगर आपको इंग्लिश नहीं आ रहा है तो आप क्या समझिएगा, नहीं समझिएगा। तो आप लोग को इंग्लिश सीखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। आप ट्रेडिंग करते हैं, जैसे ट्रेडिंग और कॉमर्स, ट्रेडिंग आप लोग नहीं समझते होंगे, जैसे अपस्टॉक्स एक अकाउंट आया था, उस पर ट्रेडिंग किया जाता है। जिसको ट्रेडिंग करना है वह व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, वह मेरे को मैसेज करना, ट्रेडिंग हम सिखाएंगे, सिखा देंगे। दरअसल क्या होता है कि ट्रेडिंग में, छोड़िए ट्रेडिंग का तो बात अलग है, हम आप लोगों को एक झलक ट्रेडिंग के बारे में बता देना चाहते हैं कि यह एक शेयर मार्केट होता है जहाँ पर पैसा को, पैसा मतलब दोगुना भी हो सकता है और जीरो भी हो सकता है। तो यही होता है। इसके बाद कॉमर्स में यूज किया जाता है। तो विभिन्न विभिन्न जगहों पर आपको इंग्लिश का यूज देखने को मिल जाएगा। तो यह इंट्रोडक्शन वीडियो था, आप लोगों को कैसा लगा आप लोग ज़रूर बताइएगा। कल से स्टार्ट करेंगे जिसमें हम लोग लैंग्वेज के बारे में पढ़ेंगे, स्किल्स के बारे में पढ़ेंगे, स्पीकिंग के बारे में पढ़ेंगे, राइटिंग के बारे में पढ़ेंगे। यह सब चीज़ हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। अगर चैनल पर कोई भी लोग नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जहां पर आप लोगों को मिल जाएगा बाल्यावस्था एवं बाल विकास का लेक्चर्स, समसामयिक समाज में शिक्षा भी मिल जाएगी। और एमपी बोर्ड वाले ने मतलब एक दो लड़की ने मुझे कमेंट मैसेज किया था व्हाट्सएप पर कि सर मेरा बुक अलग है, मेरा बुक मतलब आप जो पढ़ाते हैं वो नहीं मैच करता। तो उनको मैं बता देना चाहता हूँ कि जो एग्जाम के नज़रिया से जो इम्पोर्टेंट होता है ना, उसी टॉपिक्स के बारे में डिस्कस किया जाता है। तो आप लोग टेंशन मत लीजिए, किसी का भी बुक कोई हो, किसी के भी बुक के हिसाब से नहीं पढ़ाते हैं। इम्पोर्टेंट क्या है और क्या यहाँ पर मतलब देखिए आपके पास जो बुक है वो पहले हम बता चुके हैं कि आपके पास जो बुक है वो गेस पेपर है, तो ज़रूरी नहीं ना है कि उसमें जो क्वेश्चंस दिया गया है वही क्वेश्चंस एग्जाम में आए। तो इसलिए आप लोग थोड़ा भी इधर उधर मतलब देखिए मत, किसी का बात मत सुनिए, आप लोग एकदम से पढ़ते रहिए। हम आपको गारंटी देते हैं फरवरी में आप बोलिएगा कि नहीं मैंने कुछ सीखा है इस Abhi verma यूट्यूब चैनल से। तो धन्यवाद, आप लोगों ने इतना अपना कीमती वक्त दिया इस वीडियो को देखने के लिए, थैंक यू। टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा वीडियो को, थैंक यू।